Wind breaker episode number two. इस एपिसोड की शुरुआत ताचीबाना से होती है। ताचीबाना अपने कैफ़े में काम कर रही होती है। तभी एक बूढ़ी दादी ज़बरदस्ती साकुरा की पीठ पर बैठकर कैफ़े में आ जाती है। साकुरा को दादी का ये फ्रेंडली बिहेवियर बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। बाद में हमें पता चलता है कि दादी की बैक में दर्द हो रहा था, इसीलिए साकुरा ने उन्हें अपनी बैक पर बैठाकर कैफ़े में ले आया था। पर कैफ़े पहुँचते ही दादी की बैक का दर्द अचानक से गायब हो जाता है। साकुरा फूरिन यूनिवर्सिटी का हिस्सा होता है और फूरिन यूनिवर्सिटी के बच्चे आम लोगों को बुरे लोगों से बचाते हैं, इसीलिए दादी साकुरा को thank you बोलती है, जिस पर साकुरा शर्मा जाता है। आगे ताचीबाना भी साकुरा को खाना ऑफ़र करती है। ताचीबाना देखती है कि यूनिवर्सिटी की ओपनिंग सेरेमनी दोपहर में शुरू होनी है, पर साकुरा इतना ज़्यादा एक्साइटेड होता है कि वो 10 बजे से ही रेडी होकर घूम रहा होता है। आगे वहाँ पर एक और नए लड़के की एंट्री होती है। वो लड़का कैफ़े का गेट खोलता ही है और टकरा कर गिर जाता है। हमें इस लड़के का नाम नीरा ही बताया जाता है। ये लड़का भी साकुरा की तरह फूरिन यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करता है और साकुरा की क्लास में ही पढ़ता है। जैसे ही नीरे को साकुरा के बारे में पता चलता है, नीरे भी साकुरा के बाल और आँखों के बारे में कहने लग जाता है। ये देखकर साकुरा गुस्से में आ जाता है। आगे नीरे साकुरा से कहता है, ज़रूर तुम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होगे, इसकी वजह से तुम्हारे बाल सफ़ेद हो गए। पर साकुरा को नीरे की बात समझ नहीं आती। ये देखकर ताचीबाना हंसने लग जाती है। आगे ताचीबाना साकुरा को नीरे से इंट्रोड्यूस कराती है। नीरे कहता है कि फूरिन कोई साधारण यूनिवर्सिटी नहीं है, यहाँ के बच्चे दूसरों की हेल्प करने में हिचकिचाते नहीं है। हम लोग बुराई का यूज़ करके दुनिया को बचाते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा कूल है और अब मैं उनमें से एक हूँ। पर आखिर तुम दूसरे टाउन से फूरिन में क्या करने आए हो? हाँ, नीरे की बातें सुनकर साकुरा कहता है, मैं यहाँ पर नंबर वन फाइटर बनने आया हूँ। ये सुनकर नीरे चौंक जाता है। आगे साकुरा कहता है, दूसरों की रक्षा करना अच्छी बात है, यहाँ पर अच्छे खासे स्ट्रांग लोग हैं। अगर मैं यहाँ पर नंबर वन बन जाता हूँ तब जाकर मैं सेटिस्फाइड होऊँगा। नीरे बड़ी ध्यान से साकुरा की बात सुनने के बाद कहता है, तुम इम्पॉसिबल बातें मत करो, अगर तुम ऐसा करने के लिए जाओगे तो तुम स्ट्रेस की वजह से टकले हो जाओगे। नीरे की बात सुनकर ताचीबाना हंसने लग जाती है। इसके बाद नीरे जैसे ही घड़ी की तरफ़ देखता है, उसे समझ आता है कि वो लेट हो रहा है और वो ताचीबाना को बाय बोलकर वहाँ से चले जाता है। हमें पता चलता है कि नीरे केवल ताचीबाना को अपनी नई स्कूल की यूनिफॉर्म दिखाने के लिए आया था। नीरे के जाने के बाद ताचीबाना साकुरा से उसके बारे में बात करने लगती है। साकुरा नीरे की हरकतों को जज करते हुए कहता है, कितना चूतिया इंसान है ये, पता नहीं कैसे कैसे लोग फूरिन में एडमिशन ले लेते हैं। फूरिन में कूल लोग होने चाहिए, ऐसे नहीं। इस पर ताचीबाना कहती है, तो मैं किसी को भी उसके कपड़ों से जज नहीं करना चाहिए। इस पर साकुरा कहता है, मैंने ऐसे बहुत देखे हैं जो मुसीबत पड़ने पर सबसे पहले वहाँ से भाग जाते हैं। इस पर ताचीबाना कहती है कि तुम बड़ी ही जल्दी दूसरों को जज कर लेते हो। साकुरा अपने पास्ट को याद करते हुए कहता है, मैं इन्हें खूब जानता हूँ। ताचीबाना कहती है कि क्या तुम्हें पता है कॉफ़ी की बेरीज किस कलर की होती हैं? इस पर साकुरा कहता है, शायद कॉफ़ी कलर की। ताचिबाना साकुरा को बताती है कि कॉफ़ी की बेरीज चेरीज की तरह रेड कलर की होती है। पहले मुझे भी लगता था कि वो कॉफ़ी कलर की होती है। इससे हमें सीख मिलती है कि हमें किसी के भी बारे में कुछ भी सोचने से पहले उसे जान लेना चाहिए। तुम चाहे कुछ भी सोच सकते हो, पर किसी को इतनी जल्दी जज करना ठीक नहीं है। तुम्हें एक दूसरे से बात करनी चाहिए, एक दूसरे को समझना चाहिए, नहीं तो तुम एक दूसरे को कभी नहीं जान पाओगे। ताचीबाना की बात सुनकर साकुरा को ताचीबाना की पुरानी बातें याद आ जाती हैं। इसके बाद साकुरा ताचीबाना से पूछता है, क्या सही में नीरे एक फाइटर है? इस पर ताचीबाना कहती है, क्या तुम लोग बस फाइटिंग के बेसिस पर ही जज करते हो? अगले सीन में साकुरा रोड पर चल रहा होता है और ताचीबाना की कही हुई बातों को याद कर रहा होता है। साकुरा अभी भी मनी मन में ताचीबाना की बात से अग्री नहीं करता और सोचता है, तुम चाहे कुछ भी कहो पर मुझे सच पता है। साकुरा ये सब सोचते हुए सड़क से जा रहा होता है। तभी एक शॉपकीपर साकुरा को फ्री में ब्रेड ऑफर करता है। ये देखकर साकुरा हैरान हो जाता है। वो शॉपकीपर साकुरा से कहता है, फूरिन यूनिवर्सिटी के बच्चे हमेशा मेरी हेल्प करते हैं, इसीलिए मैं तुम्हें ब्रेड ऑफर करना चाहता हूँ मेरे बेटे। शॉपकीपर की वाइफ साकुरा की तारीफ करने लग जाती है क्योंकि पिछले दिन साकुरा ने गुंडों से लड़ाई की थी। अपनी तारीफ सुनकर साकुरा शर्मा जाता है और वहां से आगे चला जाता है, पर शॉपकीपर जबरदस्ती साकुरा को कुछ ब्रेड पैक करके दे देता है। आगे साकुरा को बहुत सारे शॉपकीपर्स मिलते हैं जो उसे पिछले दिन की लड़ाई के लिए शुक्रिया कहते हैं और गिफ्ट्स भी दे देते हैं। तुमने बढ़िया काम किया लड़के, कल तुमने गुंडों की मैया दैया कर दी भाई। साकुरा सोचता है, आखिर यहाँ के लोगों के साथ कुछ तो गड़बड़ है, ये लोग मुझ जैसे लड़के के साथ फ्रेंडली कैसे हो सकते हैं। साकुरा ताचीबाना की बात याद करते सोचता है, कहीं ताचीबाना सच तो नहीं कह रही थी, मैंने लोगों के बारे में गलत अज्यूम कर लिया था। साकुरा अपने ख्यालों में खोया हुआ होता है। तभी वहां पर एक लड़की आकर साकुरा से हेल्प मांगती है। हम देखते हैं कि नीरे उस लड़की को कुछ गुंडे से बचा लेता है, पर वो गुंडे नीरे को पीट रहे होते हैं। गुंडों का लीडर नीरे से कहता है, तुम फूरिन यूनिवर्सिटी में जाते हो और लोगों को बचाकर हीरो हीरो खेल रहे हो, पर तुम्हें कौन बचाएगा मेरे बेटे। ऐसा बोलकर गुंडों का लीडर वहां से जाने लगता है, पर नीरे उसे पकड़ लेता है। गुंडों का लीडर नीरे को पंच मारकर जमीन पर फेंक देता है। नीरे फिर से खड़ा होकर लीडर को पकड़ लेता है और कहता है, अगर तुम लोगों को उनकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने वाले हो तो हम बोफ्रिन तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। नीरे की बात सुनकर सभी गुंडे हंसने लग जाते हैं। आगे गुंडों का लीडर बॉफ्रिन का मजाक उड़ाते हुए नीरे को पीट रहा होता है। जैसे ही गुंडों का लीडर नीरे को तेज मुक्का मारने वाला होता है, वहां पर साकुरा की एंट्री हो जाती है। साकुरा उड़ते हुए लीडर को एक एक किक मारता है, जिससे लीडर दूर जाकर गिरता है। बाकी के गुंडे साकुरा को देखकर कहते हैं, तुम यहाँ पर अपने दोस्त को बचाने आए हो क्या? इस पर साकुरा बड़ी ही स्टाइल से कहता है, तुम मुझे गलत समझ रहे हो। जब कमज़ोर लोग खुद को स्ट्रांग समझने लगते हैं तो मुझे इससे उल्टी आती है, इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ। इसके बाद साकुरा अकेले पलक झपकते ही सारे गुंडों को पीट देता है। साकुरा की लड़ाई देखकर नीरे बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हो जाता है और साकुरा को शुक्रिया कहता है। नीरे आगे साकुरा से कहता है, सॉरी मैंने तुम्हें डिसअपॉइंट किया। तुम सोच रहे होगे कि मेरा जैसा लड़का फूरिन में क्या कर रहा है। इस पर साकुरा कहता है, पहली बात मैंने तुम्हें नहीं बचाया और दूसरी बात फेक लोग हर जगह पर है। मुझे नहीं पता तुम फूरिन में क्यों आए हो, पर तुम्हें अपनी लिमिट समझनी चाहिए। साकुरा की बात सुनकर नीरे रोते हुए कहता है, जब मैं मिडिल स्कूल में था सभी लोग मुझ पर बुली करते थे, मुझे मारते थे और मुझसे अपना काम करवाते थे, पर एक दिन मुझे एक फूरिन स्टूडेंट ने बचा लिया। मैं नॉर्मली फूरिन स्टूडेंट से डरता था, पर उस दिन मुझे वो बहुत ही ज़्यादा कूल लगे। उसके बाद से मैंने फूरिन में जाने का फैसला किया, जिससे मैं भी स्ट्रांग और कूल बन सकूँ, पर मैं बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हूँ। आगे साकुरा याद करता है कि उसने ताचीबाना से कहा था, नीरे जैसे लोग लड़ाई देखकर सबसे पहले वहाँ से भाग जाते हैं, पर नीरे गुंडों के सामने लगातार उन्हें रोकता रहा। साकुरा नीरे से कहता है, तुम पहले ही कमज़ोर हो, अगर तुम रोते रहोगे तो और ज़्यादा कमज़ोर लगोगे, तुम लेम तो नहीं हो। आगे वहाँ पर वो लड़की भी आ जाती है जिसने साकुरा से हेल्प मांगी थी। वो लड़की नीरे का भी शुक्रिया करती है और कहती है, अगर तुम वहाँ पर नहीं आते तो मेरे साथ पता नहीं क्या होता, मैं बहुत ही लकी थी, तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। इसके बाद वो लड़की साकुरा को भी शुक्रिया बोलती है, जिस पर साकुरा शर्मा जाता है। आगे नीरे साकुरा के बारे में डाटा निकालने लग जाता है, जैसे उसकी हाइट क्या है, उसका वेट क्या है, फैट क्या है, इवन उसका ब्लड ग्रुप तक क्या है। ये देखकर साकुरा एम्बेरस हो जाता है और नीरे को डांट लगा देता है। नीरे कहता है कि मैं अपनी डायरी में सबसे इंप्रेसिव लोगों के बारे में जानकारी रखता हूँ, मुझे तुम्हारे बारे में जानकारी रखनी है। इसके बाद साकुरा और नीरे वहाँ से चले जाते हैं। नीरे साकुरा से कहता है कि मैं भले ही लड़ाई में अच्छा ना हूँ, पर मैं तुम्हें पूरा शहर और यहाँ के लोगों के बारे में जानकारी दे सकता हूँ, जब तक तुम नंबर वन नहीं बन जाते हो। इसके बाद दोनों लोग स्कूल के लिए निकल जाते हैं। अगले सीन में हमें फूरिन का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर एक सफ़ेद बालों वाला लड़का सभी फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट्स का स्वागत कर रहा होता है। दूसरी तरफ़ साकुरा और नीरे अभी तक स्कूल नहीं पहुँचे होते हैं। साकुरा रास्ते में कुछ खाने के लिए रुक जाता है, क्योंकि लड़ाई के बाद उसे भूख लग रही होती है। इसके बाद दोनों लोग फूरिन पहुँच जाते हैं। हम देखते हैं कि फूरिन यूनिवर्सिटी में चारों ओर बॉयफ्रेंड के टैटू लगे हुए होते हैं। साकुरा यूनिवर्सिटी को देखकर सोचता है, पिछले दिन जिन लोगों ने मेरे साथ लड़ाई में हेल्प की थी, यहाँ पर उन जैसे बहुत सारे लोग होंगे। इसके बाद साकुरा और नीरे दोनों लोग क्लास का स्केड्यूल देखने लग जाते हैं। हमें पता चलता है कि साकुरा और नीरे के अलावा उनकी क्लास में तीन लोग और होते हैं, सुहो, किर्यू और सुगेरा। इन तीनों के नाम देखकर नीरे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। नीरे कहता है कि ये तीन लोग बहुत कूल है। इसके अलावा नीरे को एक और नाम देखता है। ये नाम देखते ही नीरे के पसीने छूट जाते हैं। नीरे कहता है कि काश ये हमारी क्लास में नहीं होते तो कितना अच्छा हो जाता। नीरे की सारी एक्साइटमेंट एक झटके में गायब हो जाती है। नीरे साकुरा को समझाता है कि तुम्हें क्लास के सभी लोगों से अच्छे से बात करनी होगी। हम सभी लोग बॉफरिन का हिस्सा है जो शहर के लोगों की रक्षा करते हैं। जब क्लास के लोगों को पता चलेगा कि तुम शहर के नहीं हो तो उन्हें लग सकता है कि तुम शहर को और बॉफरिन को नुकसान पहुंचाओगे। इसीलिए हमें लोगों को विश्वास दिलाना होगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। नीरे की बात सुनकर साकुरा बॉम्ब अप करने लग जाता है। ये देखकर नीरे कंफ्यूज हो जाता है। साकुरा कहता है कि मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, पता नहीं किस तरह के लोग इस क्लास में होंगे, इसीलिए मुझे रेडी रहना चाहिए। ये सुनकर नीरे डर जाता है। नीरे साकुरा को समझाने की कोशिश करता है, पर साकुरा कहता है, मुझे परवाह नहीं, मैं यहाँ पर नंबर वन बनने आया हूँ। ऐसा बोलकर साकुरा क्लास में इंटर कर जाता है। हम देखते हैं कि ये क्लास कम किसी गैंग का अड्डा लग रहा होता है, जहाँ पर लोग झुंड बनाकर बैठे हुए होते हैं। वहाँ पर लोगों को देखकर नीरे बहुत ज़्यादा डर जाता है। तभी एक लड़का नीरे और साकुरा की तरफ़ आता है। साकुरा लड़के को अपनी तरफ़ आता हुआ देखकर लड़ने के लिए रेडी हो जाता है। उस लड़के को देखकर नीरे फिर से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है, पर साकुरा को लड़ने के लिए रेडी होता हुआ देखकर नीरे साकुरा और उस लड़के के बीच में आ जाता है। आगे नीरे उस लड़के से माफ़ी माँगता है। वो लड़का जोक मारता हुआ अपना नाम लियोनार्डो डी कैप्रियो बताता है। इसके बाद हमें पता चलता है कि इस लड़के की आँख पर एक आई पैच होता है और इस लड़के का नाम सुओ होता है, जिसका ज़िक्र नीरे ने किया था। आगे सुओ फिर से अपने आई पैच पर जोक मारता है और कहता है, मेरी इस आँख में एक चाइनीज़ डीमन कैद है, इसीलिए मैं इस पर आई पैच लगा कर रखता हूँ। सुओ की बात सुनकर नीरे हैरान हो जाता है और कहता है, तुम्हारी आँख पर तो लड़ाई के समय चोट लग गई थी। इस पर सुओ कहता है, ये तो बाकी सब बोलते हैं। सुओ के जोक सुनकर साकुरा को गुस्सा आ जाता है। नीरे साकुरा को शांत कर ही रहा होता है और सुओ के बारे में कुछ बताने की कोशिश करता है, पर सुओ नीरे को बीच में ही रोक देता है और सीरियस होते हुए कहता है, अब मेरे बारे में बहुत हो गया। साकुरा, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। नीरे सोचता है कि मैं सही था, यहाँ पर आउटसाइडर लोगों को इतनी जल्दी स्वीकार नहीं किया जाता। आगे हम देखते हैं कि सुओ साकुरा से लड़ने की बजाय उसे शाबाशी देता है और उसकी तारीफ़ करने लग जाता है कि कैसे उसने पिछले दिन की लड़ाई में अच्छा काम किया। सुओ की बात सुनकर क्लास के बाकी लोग सुओ से साकुरा के बारे में पूछने लग जाते हैं। सुओ ने बताता है कि कल मेन स्ट्रीट पर स्पेल टिप्स गैंग के लोगों ने हमला किया था। हिरागी कुछ लोगों को लेकर शहर के लोगों को बचाने के लिए गया था, पर हिरागी के पहुँचने से पहले ही साकुरा ने वहाँ पर लोगों को बचा लिया था। सुओ की बात सुनकर सभी लोग साकुरा के पास आ जाते हैं। वो कहते हैं कि हिरागी खुद गया था, इसीलिए हमने उस लड़ाई पर ध्यान नहीं दिया। इसके बाद सभी लोग एक एक करके साकुरा की तारीफ़ करने लगते हैं। इससे साकुरा और ज़्यादा शर्मा जाता है। नीरे भी चैन की सांस लेता है कि कोई भी साकुरा के आउटसाइडर होने पर परेशान नहीं करेगा। आगे एक लड़का साकुरा से पूछता है कि आखिर तुम दूसरे टाउन से यहाँ क्या कर रहे हो? इस पर साकुरा कहता है, मैं यहाँ पर नंबर वन फाइटर बनने आया हूँ। साकुरा की बात सुनकर नीरे फिर से पैनिक करने लग जाता है। दूसरी तरफ़ साकुरा की बात सुनकर किरियू और सुगेरो भी अपना काम छोड़ देते हैं। तभी हम देखते हैं कि एक बेंच उड़ते हुए साकुरा और नीरे के पास आती है। हमें पता चलता है कि ये बेंच उसी लड़के ने फेंकी होती है जिसका नाम देखकर नीरे डर जाता है। नीरे साकुरा से उस लड़के से दूर रहने के लिए कहता है और साकुरा को बताता है कि ये लड़का फुरिन का सबसे खतरनाक स्टूडेंट है। हमें इस लड़के का नाम सुगिस्ता क्योटारा बताया जाता है। क्योटारा बड़े ही गुस्से में साकुरा की तरफ़ बढ़ रहा होता है। क्योटारा को देखकर बाकी सारे लोग भी डर जाते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। साकुरा कहता है, मुझे तो खतरनाक सब बहुत ज़्यादा पसंद है। आगे क्योटारा सीधा साकुरा की तरफ़ कूदता है और उसे पंच मारने की कोशिश करता है, पर सभी लोग सही समय पर वहाँ से हट जाते हैं। साकुरा क्योटारो से कहता है, मैं यही देखने के लिए तो फुरिन आया था तो हम इसे कैसे सेटल करने वाले हैं? और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म हो जाता है। दोस्तों बताइए आपको एपिसोड कैसा लगा?